आओ मेलाज्मा को हराएं सीरीज के आज के वीडियो में हम बात करेंगे दाग धब्बों, छाइयाँ, पिगमेंटेशन को हटाने के लिए पांच शानदार घरेलू उपाय की, जो बहुत ही आसान है और बहुत ही कारगर हैं, जिसे आप अपने घर पर ही बड़ी आसानी से कर सकते हैं और अपनी छाइयों से, पिगमेंटेशन से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक निवेदन, यदि आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे कर लीजिए, क्योंकि हेयर और स्किन को क्योंकि हेयर और स्किन को अच्छा रखने के लिए VHCA Hair Clinic एक डेडिकेटेड चैनल है। इस पे लगभग एक हज़ार वीडियो हैं और यदि आप चाहते हैं इस दुनिया को स्किन की बीमारियों से और बालों की बीमारियों से घरेलू तरीकों से, आयुर्वेदिक तरीकों से मुक्त करना, तो ये वीडियोस आपके लिए और दुनिया के लिए बहुत काम के हैं। आपसे कोई वीडियो मिस ना हो इसलिए नोटिफिकेशन बेल भी दबा दीजिए और अगर आपको लगता है वीडियो देखने के बाद ये किसी के काम आ सकता है तो इसे शेयर भी कर दीजिए। आज के वीडियो में बात घरेलू उपाय की दाग धब्बों, छाइयों को दूर करने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं नींबू की। नींबू के अंदर कितने औषधीय गुण होते हैं। ये विटामिन सी का भरपूर सोर्स माना जाता है। एस्कॉर्बिक एसिड, जी हाँ, हमारी त्वचा दिन प्रतिदिन निकलती है, नई त्वचा आती है, पुरानी चली जाती है और इसी के चलते जब मेलेनोसाइट ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं बहुत सारे कारणों से, जिनकी हमने पिछले वीडियोस में चर्चा की है, उनको आप जाकर देख सकते हैं, तब मेलाज्मा की वजह से, पिगमेंटेशन की वजह से, छाइयों की वजह से चेहरा बदसूरत लगने लगता है। नींबू के अंदर वो गुण है जो मेलाज्मा को हटाकर, जो पिगमेंटेशन को हटाकर आपके दाग धब्बे, छाइयों को दूर कर सकता है, क्योंकि इसके अंदर एस्कॉर्बिक एसिड होता है। इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तों, नींबू के रस को आपने निकाल लेना है और कॉटन से अफेक्टेड एरिया पे, जहां जहां पे को पिगमेंटेशन है, छाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, वहां पर लगाकर दस मिनट के लिए छोड़ देना है। ये प्रक्रिया नियमित करनी है, हर रोज करनी है, लगातार करनी है, दो से तीन महीने तक। अकेला नींबू, इसके साथ साथ स्ट्रेस से दूर रहना, किसी अच्छे सनस्क्रीन लोशन का यूज़ करना और अगर बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है तो कुछ जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करना लाभदायक हो सकता है। दोस्तों, बात करते हैं अपने दूसरे घरेलू नुस्खे की। आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, यह है एलोवेरा, जिसे आप सब जानते हैं। एलोवेरा एक शानदार मेडिसिन है, औषधि है, हर्ब है। इतने सारे मिनरल्स हैं, पॉलीसेक्राइड्स हैं, जिसके गुणों का बखान करते करते सुबह से शाम हो सकती है। दोस्तों, ये एलोवेरा स्किन और हेयर के अंदर भी बहुतायत में इस्तेमाल होता है। मेलाज्मा को दूर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये मेलेनोसाइट्स की एक्टिविटी को कम करता है। इसके अंदर पॉलीसेक्राइड्स होते हैं, स्किन से टॉक्सिन्स को निकालने का काम करता है। तो इसका रस लेकर इसका आप ये पील करेंगे और गुद्दे को निकाल कर उसका रस निकालेंगे मिक्सी के अंदर, या सिल बट्टे में भी इसका रस निकाल सकते हैं, और उस गुद्दे को और उसके रस को आप अफेक्टेड एरिया पे लगा के पंद्रह से बीस मिनट छोड़ दें। ये प्रक्रिया भी आपको डेली करनी है, नियमित करनी है, दो से तीन महीने करनी है। और उसके साथ बाकी मेलाज्मा की जो चीज़ें जो मैंने पहले वीडियो में बनाई हैं उनको ध्यान में रखना है। दोस्तों, तीसरे नंबर पर है एप्पल सिडर विनेगर, जी हाँ, सेब का सिरका। सेब के सिरके के अंदर भी बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं। ये मेलाज्मा में काम इसलिए करता है क्योंकि इसके अंदर एस्कोर्बिक एसिड होता है और एस्कोर्बिक एसिड एक ब्लीचिंग एजेंट है जो आपकी स्किन को ब्लीच कर देता है, उसके रंग को साफ करने में हेल्प करता है, चेहरे को चमकदार बनाने में काम करता है, मेलेनोसाइट्स की एक्टिविटी को कम करके मेलाज्मा को कम करने का काम करता है। इसको भी आपने कॉटन से लेकर अफेक्टेड एरिया पे लगाना है, 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है और उसके बाद चेहरा ताज़े पानी से या गुनगुने पानी से धो लेना है। नियमित 2 से 3 महीने करना है और बाकी सब चीज़ों का ध्यान रखना है जो मेलाज्मा में लाभकारी है। चौथे नंबर पर हमारी औषधि है हल्दी, आपकी किचन का किंग यानी आपकी किचन का राजा। हल्दी के अंदर बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं। एंटीसेप्टिक होती है, एंटीबायोटिक होती है, एनाल्जेसिक होती है और हाँ, ये मेलाज्मा को भी दूर करने में हेल्प करती है क्योंकि इसके अंदर करक्यूमिन होता है और करक्यूमिन दर्द निवारक होने के साथ साथ आपकी स्किन से फालतू के टॉक्सिन और मेलाज्मा का फालतू पिगमेंट हटाने का काम करता है। तो इसीलिए हल्दी भी मेलाज्मा को कम करने में काम करती है। इसको लगाने का तरीका ये है कि आप दूध के अंदर इसको मिला दें, 4 चम्मच दूध में 1 चम्मच हल्दी मिला दें, उसका लेप बना लें और अफेक्टेड एरिया पर लगा दें, आधा घंटा लगा रहने दें और फिर उसको उतार दें। हफ्ते में कम से कम 2 बार करना है और 2 से 3 महीने लगातार करना है। और दोस्तों, जो आप हमारी आज की अंतिम और पांचवी औषधि देख रहे हैं दाग धब्बे मेलाज्मा छाइयों को कम करने के लिए, उसका नाम है प्याज, अनियन। जी हाँ, चमत्कारी औषधि है। हमारी किचन के अंदर ज़्यादातर व्यक्ति इसको इस्तेमाल करते हैं। इस प्याज के अंदर बहुत सारे औषधीय गुण हैं। इसके अंदर सेपोनिन्स होने की वजह से, सल्फाइड्स होने की वजह से ये मेलाज्मा को कम करता है। इसके अंदर ब्लीचिंग एजेंट्स भी होते हैं जो पिगमेंटेशन को कम करने में, स्किन को साफ रखने में, चमकदार दिखाने में हेल्प करते हैं। इसका इस्तेमाल आप अकेले भी कर सकते हैं और एप्पल सिडर विनेगर भी मिलाकर कर सकते हैं बराबर मात्रा में। 2 चम्मच आप सेब का सिरका मिला लें और 2 चम्मच प्याज का सिरका मिला लें और कॉटन के साथ अपने अफेक्टेड एरिया पे लगाएं और 10 से 15 मिनट लगा के छोड़ दें। फिर इसको गुनगुने पानी से धो लें। 2 से 3 महीने लगातार करें, इसका इफेक्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। दोस्तों, ये सारी पांचों चीज़ें जिनकी हमने आज बात की है, ये सारी ऐसी औषधियाँ हैं जिनका कोई नुकसान नहीं है, जो आपके घर में ही अवेलेबल हैं, जिन्हें आप अन्य चीज़ों के साथ मिक्स करके अकेले ही अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी चमड़ी को सुंदर बनाने के लिए, मेलाज्मा पिगमेंटेशन, छाइयों, दाग धब्बों को हटाने के लिए ये सर्व सुलभ और बहुत ही शानदार औषधियाँ हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको लगता है ये औरों के काम आ सकता है तो इसे शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।